एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है hindi sahitya में। आज हम बात करेंगे जो rambriksh benipuri द्वारा लिखित उनका rekhachitra, जिसे shabd chitra sangrah भी कहा जाता है, जिसका नाम है mati ki murate, जो कि netjrf hindi sahitya के सिलेबस में लगा हुआ है। उसी के तहत इससे हम पहले हमने कई पात्र देख चुका है, आप नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट यूनिट दस के नाम से है, आत्मकथा एवं अन्य गद्य विधाएं इसके सिलेबस में है। आज पात्र, जिस पात्र की हम चर्चा करेंगे, जिस पात्र के बारे में देखेंगे, जिसको लेखक ने खुद लिखा है, उसका नाम है dev। लेखक बिल्कुल यह सच्चे जीवन पे आधारित है। लेखक का जिससे जुड़ाव रहा, जिससे परिचय रहा, जिससे जीवन में तारतम्य बधा, जिसको उन्होंने अपने जीवन में <clears throat> देखा आसपास, घर के आसपास या फिर अपने चित परिचित में, उन्हीं के बारे में चर्चा की है। तो देखते हैं dev। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। शुरू करते हैं। तपेसर भाई के बगीचे में विलायती अमरूद का एक पेड़ था। मैं कह नहीं सकता उसका पहला कलम विलायत से आई थी या फिर कहाँ से। नई किस्म की चीज़ों का, खासकर वह छोटी नस्ल की हो तो विलायती का नाम पड़ते मैंने देहातों में प्रायः देखा है। छोटे कूजे विलायती कूजे हो गए, टमाटर विलायती बैगन बन गया। अच्छा, यह विलायती अमरूद का पेड़ साधारण अमरूद के पेड़ों से छोटा है। इसकी डालियाँ तुनक लचीली और पजे गहरे हरे, <clears throat> मतलब जो पत्ते हैं गहरे हरे, ज़्यादा चिकने और छोटे छोटे। फल बड़ी सुपारी से बड़े नहीं हैं। पकने पर उन पर दूधिया रंग चढ़ जाता, लेकिन गुदा लाल टेस्ट, मतलब ललका ललका अमरूद है। हम बच्चे इस पर किस तरह कूदते और हमसे रखवाली करने में तपेसर भाई कैसी चौकसी रखते। देखा है dev, तुमने विलायती अमरूद कैसे पक गए हैं, कहो तोड़ लाऊं। अरे तपेसर भाई टांग तोड़ देंगे। हट, बड़े तोड़ने वाले बने हैं वह। वह तीर सा सन्न से निकला, पेड़ों झाड़ियों की आड़ लेता, लुकता छिपता, कहीं झुकता, कहीं पेड़ के बल रेंगता, धीरे धीरे विलायती अमरूद के पेड़ के नीचे पहुंचा और फिर बंदर सा नहीं, गिलहरी सा, बंदर सा तो पेड़ झूल जाएगा, गिलहरी से पता भी नहीं चलेगा। गिलहरी सा वह सर से पेड़ पर चढ़ गया। हमने दूर से देखा उसके छोटे छोटे हाथ ताबड़तोड़ पके अमरूद तोड़ रहे हैं। इधर मेरी जीभ पानी पानी हो रही थी, मुंह में पानी, जीभ में पानी। <clears throat> लाभ से लोभ। dev धीरे धीरे पतली से पतली डाली पर खिसकता गया और मैं देख ही रहा था। वह लपक कर एक पका अमरूद पकड़ रहा था कि उसके पैर के नीचे की डाली अररा कर टूट गई। बाएं हाथ से ऊपर के जिस पतली डाल को वह पकड़े था वह भी उसके पूरे बोझ को बर्दाश्त न कर सकी। उसे लिए दिए वह जमीन पर धम्म से आ गिरा और यह खरखराहट सुन तपेसर भाई अपनी मड़ैया से सोटा लिए निकले। dev एक मिनट भी बैठा नहीं रहा, फुर्ती से खड़ा हुआ और सिर पर पैर रख के भागा। बूढ़े तपेसर भाई कहाँ तक दौड़ते, गाली गफ्तार दे के <clears throat> देकर बगीचे में लौट आए। मैं दूसरे रास्ते से जाकर उससे मिला। उसके कोट की दोनों जेबों में पके अमरूद पत्तियों सहित झाँक रहे थे। लो खाओ। उसने अपना हाथ कोट के पॉकेट में डालना चाहा। अरे यह क्या? <clears throat> <clears throat> उसके बाईं बाह निर्जीव से झूल रही है। मतलब कभी मतलब चोट लगती है तुरंत तो पता नहीं चलता। मतलब <clears throat> जैसे कोई खिलाड़ी खेल रहा था है, क्रिकेट खेले, फुटबॉल खेले, मान लीजिए उसको चोट लग गई खेलते हुए, तो उस समय गर्म रहता है और उसका ध्यान भी नहीं जाता, तो उस चोट पे उसका ध्यान नहीं जाता, खेलता रहता है, खेलता रहता है। जब खेल समाप्त होता है या फिर जब वो स्थिर होता है और उसका ध्यान उधर से हटता है और तब उसको पता चलता है अरे चोट लग गई। कई बार आपके साथ भी हुआ होगा, खून बह रहा है, चोट लग गया, कट गया चाकू से किसी से भी, और पता बाद में चलता है जब हमारा ध्यान उस समय जाता है। एक तो गर्म रहता है शुरू शुरू में, मतलब ताज़ा कटा नहीं पता चलता, और दूसरा ध्यान नहीं जाता। इसी तरह यहाँ पे भी हुआ, उसकी बाईं बाह निर्जीव सी झूल रही थी। कुछ समय तो हमें दर्द नहीं होता है, ध्यान नहीं जाता, तो बाद में स्थिर होता है तो ध्यान जाता है, फिर दर्द बढ़ने लगता है। कोहनी की हड्डी उतर गई है, मालूम होता है हाथ के दो टुकड़े हो गए हैं जो चमड़े से जुड़े मात्र हैं। देव ने उस ओर भागने के जोर में ध्यान भी नहीं दिया था। मैंने समझा अब इस ओर ध्यान जाते ही देव पीड़ा से चिल्ला उठेगा, लेकिन वाह, वह जरा सा चौंका भर बिना आह उफ किए अमरूद की ओर इशारा करते मुझसे बोला, जेब से निकाल लो। मैं क्या निकालता, कांपता हुआ बोला, उफ देव, तुम्हारी बाह टूट गई। जुड़ जाएगी वह लापरवाही से बोला और मेरे अंगोछे की ओर इशारा करते हुए कहा, जरा इसे समेट कर इसे मेरे गले से बांध तो दो। <clears throat> उस टूटे हुए बाँह को अंगोछे से संभाल कर झोले की तरह उसकी गर्दन में लटकाए हुए मैंने कितनी पीड़ा का अनुभव किया, लेकिन उसने जरा ऊह भी नहीं की। हाँ, उसकी आंखें कुछ लाल जरूर हो आई। मैंने कहा, कैसे हो तुम, क्या दर्द नहीं मालूम होता? होता क्यों नहीं, वाह, लेकिन चिल्लाने से क्या क्या उससे दर्द कम हो जाएगा? उसके ओठ हिल रहे थे। चारों ओर हरियाली हरियाली, खेतों में मकई, सावा धान, भदई लहरा रही थी। रास्तों और सड़कों पर तरह तरह की घासें उग आई। <clears throat> मतलब वह झटके में भागा गया वहाँ से और उसका कैसे हाथ टूटा, आ, मतलब कैसे टूटा। देव ने उस ओर भागने के जोर में ध्यान भी नहीं दिया था, इसलिए मतलब भागने के जोर में वह <clears throat> ध्यान नहीं दिया और टकरा के किसी से वह उसका टूट गया था। ठीक है, चारों ओर हरियाली ही हरियाली, खेतों में मकई, सावा धान, भदई लहरा रही थी। रास्तों और सड़कों पर तरह तरह की घासें उगाई, पेड़ों की धूली पूछी पत्तियां मन को मोह लेती। घरों पर कद्दू, झिंगुनी आदि की लताएं फैल रही थी। इसी हरियाली में जन्माष्टमी पहुंचाई। आम के बगीचों में मिठुआ, बम्बई, मालदा की फसल खत्म हो चली थी जरूर, लेकिन अभी फजली, भदैया, राढ़ी राढ़ी के गुच्छे लटक रहे थे। आम के मतलब ये प्रजाति। खेतों में मकई की बालों में दूध भरा था, बारियों में अमरूद की डालियाँ और खीरे की लजरी लजियाँ फलों से लगी फलों से लदी थी।
खीरा मतलब फरा था। एक तो फलाहार की ऐसी सुविधा, फिर दिन भर का ही तो व्रत। हम बच्चों के लिए जन्माष्टमी से बढ़कर कौन व्रत हो सकता था। हमसे अधिकांश <laughs> हम में से अधिकांश व्रती थे। व्रती इसलिए कि बाद में खाएंगे शाम के <clears throat> फल उल, फल फूल, खीरा सीरा। बगीचे के बीच में जो ठाकुर बाड़ी है उसमें व्रत की तैयारियां हो रही थी। लोगों की आवाजाही लगी थी। तरह तरह के प्रसाद तैयार किए जा रहे थे। धनिया भूनकर <clears throat> पंजनी या पंजीरी, पंजनी बनाने की जो तैयारियां हो रही थी उसकी सऊदी सुगंध हम बच्चों को पागल बना रही थी। ठाकुर बाड़ी से कुछ दूर हट एक पेड़ पर झूला डाले पेंग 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 पर पेंग ले रहे थे। कब सूरज डूबे, आधी रात बीते, चांद उगे, कृष्ण भगवान जन्मे और हम फके पर फके पजनी फाके। हमारी अधीरता का क्या कहना। हम सात आठ बच्चे थे, एक दो लड़कियां भी थी, देव भी था। बिना उसके कौन पेड़ पर चढ़कर रस्सी लटकाता और उतनी जोर से पेंग भी कौन देता। पेंग मतलब कि ऐसे मतलब ढकेलना, झलुआ झुलाना। पेंग पर पेंग, कभी गाना कभी हा हा ही ही, सांप सांप। एक लड़की चिल्ला उठी। बगीचे से सटी जो बसवारी थी उसमें एक जोड़ा गेहूं रहता है। यह तो प्राय सुन रखा था हमने, लेकिन इस मध्य दोपहरी में जब हम इतने लोग इकट्ठा होकर कोलाहल कर रहे थे, सांप निकलेगा, सांप निकलेगा, इसकी तो कल्पना ही नहीं थी। लड़की की आवाज़ के साथ ही हमारी नज़रें उस ओर दौड़ गई जिधर उसकी कांपती तर्जनी इशारा कर रही थी। तर्जनी उंगली सबके मुंह से निकला और कई तो बेतहाशा भागे। घबरा तो हम भी, हम सभी गए। शायद भादों की इस बिना बादल के सूर्य किरणों का असीम गर्मी से व्याकुल हो सांप अपनी बिल से यानी बाबी से निकला था और कहीं निश्चित ठंडी जगह की तलाश में चला था। जब कुछ बच्चे चीख कर भागे, उनके चीख सुनकर वह जहाँ का तहाँ अड़ गया और सिर उठाकर अच्छी तरह हमें देखना चाहा। उफ, उसकी सूरत ढाई हाथ से लंबाई कम नहीं। पंजों से छनकर जो, पंजों नहीं पत्तों से छनकर जो सूर्य किरणें उस पर पड़ रही थी उससे उसका गेहुआ शरीर दमक रहा था। फन काढ़े हुआ खड़ा था। फन चार इंच से कम चौड़ा क्या होगा, चार इंच <clears throat> चार इंच, एक इंच, दो इंच, तीन इंच, मतलब हथेली से थोड़ा सा कम। दो खूबसूरत मादा का थे, आंखें चमक रही थी, जीभ लपलपा रही थी। क्या क्या किया जाए, सवाल उठने पर भी ना पाया। <clears throat> यह क्या किया जाए, यह सवाल उठने भी ना पाया कि देखा देव एक डंडा लिए उस ओर बढ़ रहा है। मैंने उसे रोकना चाहा। हमने सुन रखा था दुनिया में साढ़े तीन ही वीर हैं। <laughs> साढ़े तीन, पहला भैंसा, दूसरा सुअर, तीसरा गेहूं और आधा राजा रामचंद्र। रा, रामचंद्र आधा वीर थे। <clears throat> आज पता चला। भैंसे सुअर गेहूं सीधा वार करते, कभी पीठ नहीं दिखाते। रामचंद्र वीर थे, लेकिन बाली को मारने के लिए उन्होंने पेड़ की ओट ली थी, इसीलिए आधा वीर इन्हें कहा गया है। क्या समझा आपने?
सीधा वार करते तो पूरा वीर हो जाते, ये भी चार वीर, साढ़े तीन नहीं चार हो जाता। यो जो राजा रामचंद्र से भी ज़्यादा वीर थे उनमें से एक हमारे सामने खड़ा है और उसे छेड़ने को <laughs> यह हमारा छोटा साथी देव छोटा सा डंडा लिए बढ़ रहा है, छोड़ो उसे, भागो। हमें चिल्ला ही रहे थे कि देव सांप से एक लग्गी पर <clears throat> पहुंच चुका था। उसे अपनी ओर आते देख एक बार तो सांप ने फन समेट कर सिर नीचा कर दिया। मैंने समझा वह भागेगा, लेकिन नहीं, जो ही देव उसके उससे एक लग्गी पर गया, एक बार की लगभग एक हाथ सिर उठा। फन को ज़्यादा से ज़्यादा चौड़ा कर उसने वह फुफकार छोड़ी जिससे कालिया नाग की किस्म की गई फुफकार की याद दिला दी। फुफकारे छोड़ता वह सिर को लगातार हिला रहा था जैसे वह गुस्से से कांप रहा हो। देव भागो, हमने चिल्लाकर कहा। लेकिन वह उसका फन देखता अपना डंडा संभाले खड़ा था। न सांप एक इंच आगे बढ़ता, न देव के ही पैर आगे या पीछे उठते। इधर हमारा शरीर पसीने पसीने हो रहा। देव की आंखें गेहूं की आंखों पे गड़ी थी। भागो, हम चिल्ला <clears throat> हम फिर चिल्लाए, भागो। उसी समय देखा देव अपने डंडे को संभाल रहा और पलक मारते उसने छोटे डंडे को इस तरह तौल कर फेंका कि वह जोरों से सांप के फन के ठीक नीचे जमीन से लगभग एक बालिश ऊपर उसकी गर्दन पर कहिए तड़ से लगा। डंडे इतने जोर से लगा कि सांप फन सहित एक बार के उलट गया, किंतु दूसरे ही क्षण वह संभल कर फिर खड़ा था और इस बार मालूम होता सिर्फ उसकी पूंछ का कुछ अंश कुछ इंच हिस्सा जमीन पर है, नहीं तो वह पूरा का पूरा खड़ा है, मतलब ऐसे पूरा खड़ा हो जाते हैं। फन फुलाए झूमता फुफकारता मालूम होता साक्षात यमराज तांडव नृत्य कर रहा है। देव का हाथ खाली है, सांप कहीं उस पर टूटा तो आज वहीं का वहीं रह जाएगा, मैंने सोचा। लेकिन उसकी हिम्मत जो देव की मदद में यमराज के मुंह की ओर बढ़े। <clears throat> देव खड़ा था, लेकिन उसकी हिम्मत जो देव की मदद में यमराज के मुंह की ओर बढ़े, मतलब कोई इतना सांप को देखकर कोई क्यों जाएगा देव की मदद करने। देव खड़ा था, कहीं उसे भय से थरथरी तो नहीं मार गई। भागो भागो हम लोग, लेकिन यह क्या, फिर तुरंत ही सांप आप ही आप इस तरह ज़मीन पर गिरा कि हमने उसके गिरने की पट सी आवाज़ भी सुनी। गिरकर वह लगातार पूछ पटकन गिरकर वह लगातार पूछ पटकने और ज़मीन से थोड़ा ऊपर सिर उठा उठाकर फुफकारना फुफकार छोड़ने लगा। उसके गिरते ही हम में से कुछ की हिम्मत हुई। गुल्ली डंडा खेलने के लिए जो डंडे थे उन्हें लेकर हम आगे बढ़े। मालूम होता था पहला डंडा ऐसा लगा था कि उसकी गर्दन की हड्डी टूट गई थी, लेकिन बाई के झोंके में वह खड़ा हुआ था। लेकिन बाई के बल पर टूटी हड्डी कब तक तनी रहती। वह गिरा और अपनी बेचारगी पर सिर, सिर धुन रहा था। हमें बढ़ते देख देव ने हमें रोका और हमारे डंडे लेकर उसने खुद किस तरह उसे खिला खिला कर मारा। पहले दो तीन डंडे अलग से ही फेंक कर मारे, फिर नज़दीक जाकर उसके धड़ पर कई डंडे लगाए। तब डंडे का एक हिस्सा उसके मुंह के नज़दीक ले जाता, सांप किचकिचा कर पकड़ता, देव खिलखिला कर हंसता। यूं ही बहुत देर तक उस सांप से वह मृत्यु क्रीड़ा करता रहा। उसी समय देव के बाबा एक ओर से आते दिखे। उसके खास उनकी खास मतलब <coughs> ऐसे <coughs> उनके खास सुन देव चौका।
झटपट बार बार डंडे बरसाकर सांप का सिर भूरता बना दिया। किलकारियाँ मारता भागा, भरता मतलब भरतिल्ला कर दिया। किलकारियाँ मारता भागा, हम भी उसके साथ भागे। देव के बाबा चाहते थे देव पढ़े, गाँव की पढ़ाई जैसे तैसे समाप्त कर वह शहर के स्कूल में भी गया, लेकिन वहाँ ज़्यादा दिनों तक टिक नहीं सका। गाँव लौटकर वह अपनी घर गृहस्थी में लग गया। अजीब ढंग का विकास हुआ है उसका। जिसने जरा छेड़खानी की उससे उलझ गया। बात का जवाब हाथ से, ढोंगे का जवाब लाठी से, चाहे चौपाया भैंसा हो या दोपाया, जिससे भिड़ गया बिना नाथे नहीं छोड़ा। गाँव के सबसे ऊँचे बाँस की फुनगी के पत्ते वह तोड़ता, <laughs> सबसे ऊँची डाल का फल खाता। उसके भैंस हमेशा हरिहरी पाती, उसके बैल बिना चाव के विचरते, किसी का खेत उजड़ता हो तो उजड़े, देव को क्या परवाह, और कौन उसके मुँह लगने की गुस्ताखी करे। उसके चरित्र पर काला धब्बा लगाने वाली कहानियाँ भी थी, लेकिन न जाने क्यों मैं हमेशा ही उससे अनुरक्त रहा। कई दिन मामा जी ने डांटा डपटा, क्यों उससे बातें करते हो, मिलते हो, वह बदमाश है, बदचलन है, फराडिया है, तुम पढ़ लिख रहे हो, ऐसे लोगों की संगत और चाहत अच्छी नहीं। जब वह नाराज़गी में बकते मैं चुपचाप सुनता। उनकी बात के औचित्य और सत्यता पर संदेह करने की कोई बात ही नहीं थी, लेकिन सब जान सुनकर भी मैं अपने को उससे अलग नहीं रख सकता था। क्यों? मैं तब तक इस तरह के तर्क आदि भी नहीं था। एक दिन शाम का वक्त मैं, मैं छुट्टी में घर आया था। प्रकृति प्रेमी सुबह मुझे गाँव से खींच सरेह की ओर ले गया। रास्ते में देव मिल गया। हम दोनों चले। एक खेत में शकरकंद की लजियाँ इतनी घनी हो गई थी कि उन पर पैर रखने में मखमल का मज़ा आता। लजियों में जहाँ तहाँ लाल लाल फूल भी आ गए थे, मानो हरे मखमली फर्श पर गुलाब की कलियाँ खिली हो। मैं उस पर बैठ गया। देव कुछ गाओ। खूब कभी मुझे गाते सुना है? अच्छा एक कहानी, कैसी आप बीती? अब मुस्कुरा पड़ा। देव में हमेशा हमने देव में हमने हमेशा यह गुण पाया कि वह झूठ कभी नहीं बोलता। वह अपनी प्रेम कथाएँ कहने लगा। देहात के वे रोमांस और रोमांस के वे अनोखे एडवेंचर। कब सूरज डूबा, किस तरह किरणें चिमटी मालूम नहीं। एकाएक अंधकार देख हम चले। आप चले कहकर हम चल पड़े। थोड़ी दूर साथ आए, एकाएक देव चुप हो गया। फिर बोला, अच्छा आप मेरा साथ क्यों करते हैं? आपकी शिकायत होती है ना? पागल, शिकायत की तुम्हें क्या परवाह, ऐसी बातें ना किया करो। वह फिर चुप हो गया और बड़ी संजीदगी से बोला, अच्छा कोई एक काम आप मुझे कहिए जो मैं करूं, मुझसे कहिए जो मैं करूं, कोई अच्छा काम जो देश के लिए भी फायदे का हो। मुझे याद आया, मैं कभी कभी देव से देश दशा पर कुछ बातें कर लिया करता। मालूम होता वे बातें उसके हृदय में गड़ सी गई थी, किंतु आज उसके इस सवाल पर मैं असमंजस में पड़ गया। देव और देश, खैर कुछ करना चाहिए, कह दिया। ज़्यादा क्या करोगे, खादी पहनो। लेकिन खादी तो शहर में ही मिलती है और कोई शहर यहाँ से बीस बाईस मील से कम दूर नहीं। पर देव को मानो अपनी इस कैफियत पर कुछ झेप हुई। बोला, अच्छा मैं किसी तरह मंगा लूँगा। देव ने जिस दिन खादी पहनी, गाँव में एक अजीब दिल लगी रही। लोग आपस में कहते, सौ सौ चूहे खाए के बिल्ली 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 यानी बिलाई या बिल्ली चली हज को। बिलार मतलब बिल्ली, कैट। किंतु देव के मुंह पर कोई क्या बोलता, सौ सौ चूहे खा के बिल्ली चली हज को।
बिलाई चली हज को। सन तीस, उन्नीस सौ तीस का तूफान खत्म ही हुआ था कि बत्तीस, उन्नीस सौ बत्तीस की आंधी जोरों पर चल निकली। पैंतालीस सौ बद दिमागों के साथ मैं भी पटना कैंप जेल के मजे ले रहा था। लेखक rambriksh benipuri जेल में मजे ले रहे थे, पटना के, बिहार के थे ही। रोज मतलब उन्नीस सौ तीस की बात की रही है <clears throat> जो आपका गांधी जी का आंदोलन था, वहीं सब गांधी जी का आंदोलन, नमक सत्याग्रह वाला और ये सब वाला सत्याग्रह वाला आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, यही सब। रोज नए लोगों के झुंड आते, पुरानों के जाते। यह जाने जाने की क्रिया इस धड़ल्ले से जारी थी कि अब उसमें कोई हर्ष विषाद नहीं रह गया था। महासागर में कितनी नदियां गिरती हैं, कितना जलभाप बनकर उड़ता है, वह अपनी ही तरंगों में मस्त मस्त। गड़बड़ का वहाँ सवाल कहाँ। लेकिन एक दिन जब फटा फाटक से एक परिचित सूरत को भीतर आते देखा और जब पता चला वह देव है, तब आश्चर्य और आनंद का ठिकाना न रहा। इधर कुछ दिनों से देव से कम संबंध रह गया था। मैं लेखक था, संपादक था, देशभक्त था, नेता भी था। अब फुर्सत कहाँ था कि देव की कोई खोज खबर भी रखता। और देव जेल में, यह तो कल्पना भी नहीं हो सकती थी। किंतु आनंद के उद्रेक में कुछ पूछने की फुर्सत भी कहाँ थी। उसे अपने ही वार्ड में ले आया। शाम का ही वक्त था। खाने पीने के बाद तुरंत ही वार्ड बंदी हुई। भीतर गांव घर का हाल चाल पूछते बतियाते हम दोनों को नींद आ गई। हम पास पास सोए थे। सोए ही थे कि बीच में मेरी नींद टूटी और पाया देव कुछ करा रहा है, जैसे मर्मांतक पीड़ा होने पर धीरे धीरे लेकिन बड़े दर्द से लोग कराहते हैं। देव कोई सपना तो नहीं देखता, बुरा सपना। मैंने झकझोर झकझोर कर उसे उठा दिया। वह जगा, लेकिन पूछने पर कुछ बोला नहीं। फिर उसे नींद आई तो वही बात। एक बार और उठा, लेकिन कितनी बार उठा था उसे। कल कुनकुन ने जो उसके साथ आया था इसका रहस्य बताया। अब यह पुराना देव नहीं है। देव अपने थाने का एक छत्र नेता होकर इस बार यहाँ आया है। नेता? हाँ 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 नेता। लेकिन इस नेतृत्व की कैसी कीमत अदा करनी पड़ी है उसे। देव का थाना जिला भर में क्या, अपने काम से सारे प्रांत में प्रसिद्धि प्राप्त कर गया। कांग्रेस बुलेटिनों में उनकी चर्चा, सत्याग्रहियों की टोलियां लगातार सरकार को परेशान और सब डिवीजन की छोटी सी जेल को आबाद किए रहती हैं। जिले के अधिकारी बड़े घपले में, पुलिस के धावे, जब्तियां, जेल कुछ भी कारागार साबित न हुए, कारगर साबित न हुए। जब तक खुरापात की जड़ देव नहीं पकड़ा जाता, जब तक खुरापात की जड़ देव नहीं पकड़ा जाता, तब तक सब धरपकड़ फिजूल थी और देव को पकड़ने की उनकी सारी चेष्टाएं बार बार बेकार जा चुकी थी। <coughs> देव मतलब इतना बड़ा हो गया था नेतागिरी में, या फिर कह सकते हैं गुंडागर्दी में। किंतु पुलिस जो काम हजार सरगर्मी दिखाकर और लाख सिर पटक कर न कर सकी, एक दिन देव ने खुद कर लिया। अब थोड़ा जेल का मजा लिया जाए, उसने तय किया। खबर कर दी गई, अमुक दिन थाने पर जुलूस जाएगा और नेतृत्व करेगा देव। दरोगा जी को अपनी ताकत पर विश्वास न हुआ। कुछ सशस्त्र पुलिस लेकर इंस्पेक्टर साहब आए। पांच हाथ का वह भीम का इंस्पेक्टर। जुलूस के नेता की हैसियत से देव पकड़ा गया। कुनकुन वगैरह कई और भी। थाने की छोटी सी हवालात में सब ठूस दिए गए। शाम बीती, रात आई, आधी रात सारा आलम सन्नाटे में। उसी समय हवालात खुली, देव उठाया गया, वह बगल के कमरे में ले जाया गया।
उसके बाद उसके बाद कुनकुन के चेहरे पर गुस्सा था, आंखें सुर्ख हो गई। वो बोला, पूछिए नहीं उसके बाद क्या हुआ। उफ, इंस्पेक्टर ने उफ, उसका गर्जन तर्जन सुन रहे थे, लगातार तड़ाक भड़ाक सुन रहे थे, किसी के गिरने और उठने की आवाज़ सुन रहे थे। क्या देव देव जी पर मार पड़ रही? लेकिन वह चिल्लाते तो नहीं है। और यही न चिल्लाना तो उनके लिए आफत हो गई। इंस्पेक्टर अपने चमड़े मड़े डंडे से, थप्पड़ से, घुसे से गिर पड़ने पर भारी बूटों से लगातार प्रहार पर प्रहार करता रहा, लेकिन देव जी चिल्लाते कहाँ तक। उनकी आंखों में आंसू तक ना आए। आज तुम्हें रुलाऊंगा या जान से मार डालूंगा, यह थी उसकी आन और <coughs> सॉरी उसकी आन यानी कि इंस्पेक्टर की, और देव जी अपनी शान पर जान दे रहे थे। हाँ जान दे रहे थे। मार खाते खाते वह बेहोश हो गए, पानी पिलाकर होश में लाए गए। रोते हो या मरते हो, इंस्पेक्टर ये कह रहा था। मतलब वह वह भी ठान लिया था कि इसको आज रुला के मानेंगे। उस इंस्पेक्टर के बच्चे ने पूछा, देव जी मुस्कुरा पड़े। हाँ दरोगा जी ने खुद हमसे कहा था। देव जी मुस्कुरा पड़े। फिर क्या था, उसने फिर डंडे, लात, घुसे और बूट यानी जूता के प्रहार शुरू किया। फिर बेहोश बेहोश होकर जब देव जी गिरे, उनकी छाती पर वह बूट सहित चढ़ गया और हुमचने लगा। दो तीन हुमच देव जी के मुंह से खून निकल आया। छाती अब चढ़ के मतलब जूतवा से रगड़ दिया उसको, चाँप दिया। खून हुजूर खून, दरोगा चिल्ला पड़ा। मरने दो साले को। क्रोध से आग बबूला वह इंस्पेक्टर बोला, इसने हमें तंग कर रखा था, लेकिन कहना जितना आसान था, खून करना अगर उतना ही आसान होता। उसने भी परिस्थिति की गंभीरता का अनुभव किया। इधर खटपट सुन हमने भी हवाला से हो हल्ला किया। सुना वह हमारी खबर लेने को भी हुमका, लेकिन दरोगा ने हस्तक्षेप किया। हुजूर अगर यह बात लोगों को मालूम हुई, हम में से एक भी इसी रात को जिंदा ना बचेगा। आप इस ज्वार को नहीं जानते हुजूर। इंस्पेक्टर उसी समय वहां से चल पड़ा। थोड़ी देर बाद दरोगा जी देव जी को लिए हमारे पास आए। उफ, उनकी यह हालत, उनकी हालत, सारा शरीर छत बिछत। लेकिन देव जी ने जरा उफ भी न की, न ये बातें कही। उस रात को ही मोटर से हम लोग सब डिविजनल जेल में भेज दिए गए। कल होते होते देव जी का समूचा शरीर फूल उठा, दवा दारू हुई, ऊपर से अच्छे भी हुए, लेकिन पीड़ा को ऊपर न आने देने की उन्होंने जो मर्मांतक चेष्टा की, उससे मालूम होता है पीड़ा को उनको उनके मर्म तक पहुंचा दिया। तब से ही रात में जब वह सोते हैं यो ही कराहते रहते हैं। कुनकुन ने कहा और एक लंबी सांस ली। नो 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 नो। दिन की रोशनी में मैंने देव को अच्छी तरह देखा। देह पर अब भी काले निशान का दौरा दौरा था, यानी निशान था, किंतु उस काले निशान वालों देह के अंदर जो आत्मा थी वह कैसी थी? उज्जवल थी, ज्वलन थी, दिव्य थी और ऊर्जा से भरी थी, ऊर्जस्वित थी। तो यहाँ देव की कहानी हुई समाप्त। आपको कैसा लगा? अच्छा लगा होगा ज़रूर। देव की मर्मांतक कहानी, लेखक से जुड़ाव, लेखक जेल में थे और उनके गांव का देव कैसा रहा, उनकी कहानी कितना <clears throat> निडर और साहसी यह युवक था, उसके बारे में चर्चा की। और rambriksh benipuri का यह माटी की मूरतें में देव का चरित्र हुआ समाप्त। आपको कमेंट के माध्यम से बताना है कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक और शेयर भी। नमस्कार।